मेरे प्यारे देशवासियो, नमस्कार। आज पूरा देश रक्षाबंधन का त्योहार मना रहा है। सभी देशवासियों को इस पावन पर्व की बहुतबहुत शुभकामनाएँ। रक्षाबंधन का पर्व बहन और भाई के आपसी प्रेम और विश्वास का प्रतीक माना जाता है। यह त्योहार सदियों से सामाजिक सौहार्द का भी एक बड़ा उदाहरण रहा है। देश के इतिहास में अनेक ऐसी कहानियाँ हैं जिनमें एक रक्षा सूत्र ने दो अलगअलग राज्यों या धर्मों से जुड़े लोगों को विश्वास की डोर से जोड़ दिया था। अभी कुछ ही दिन बाद जन्माष्टमी का पर्व भी आने वाला है। पूरा वातावरण हाथी घोड़ा पालकी, जय कन्हैया लाल की, गोविंदा गोविंदा के जयघोष से गूंजने वाला है। भगवान कृष्ण के रंग में रंगकर झूमने का सहज आनंद अलग ही होता है। देश के कई हिस्सों में और विशेषकर महाराष्ट्र में दही हांडी की तैयारी अभी हमारे युवा कर रहे होंगे। सभी देशवासियों को रक्षाबंधन एवं जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएँ।
प्रधानमन्त्री महोदय, नमस्काराः। अहं चिन्मयी, बेङ्गळूरुनगरे विजयभारतीविद्यालये दशमकक्षायां पठामि। महोदय, अद्य संस्कृतदिनम् अस्ति। संस्कृतभाषा सरला इति सर्वे वदन्ति। संस्कृतभाषया वयं बहवः अत्र सम्भाषणम् अपि कुर्मः। अतः संस्कृतस्य महत्त्वविषये भवतः कः अभिप्रायः इति कृपया वदतु।
भगिनी चिन्मयी, भवती संस्कृतेन प्रश्नं पृष्टवती। बहु उत्तमं, बहु उत्तमम्। अहं भवत्याः अभिनन्दनं करोमि। संस्कृतसप्ताहस्य निमित्तं देशवासिनां सर्वेषां कृते मम हार्दिक शुभकामनाः। मैं बेटी चिन्मयी का बहुतबहुत आभारी हूँ कि उसने यह विषय उठाया। साथियो, रक्षाबंधन के अलावा श्रावण पूर्णिमा के दिन संस्कृत दिवस भी मनाया जाता है। मैं उन सभी लोगों का अभिनंदन करता हूँ जो इस महान धरोहर को सहेजने, संवारने और जनसामान्य तक पहुँचाने में जुटे हुए हैं। हर भाषा का अपना माहात्म्य होता है। भारत इस बात का गर्व करता है कि तमिल भाषा विश्व की सबसे पुरानी भाषा है और हम सभी भारतीय इस बात पर भी गर्व करते हैं कि वेद काल से वर्तमान तक संस्कृत भाषा ने भी ज्ञान के प्रचारप्रसार में बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। जीवन के हर क्षेत्र से जुड़ा ज्ञान का भंडार संस्कृत भाषा और उसके साहित्य में है, चाहे वह विज्ञान हो या तंत्रज्ञान हो, कृषि हो या स्वास्थ्य हो, एस्ट्रोनॉमी हो या आर्किटेक्चर हो, गणित हो या मैनेजमेंट हो, अर्थशास्त्र की बात हो या पर्यावरण की हो। कहते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग की चुनौतियों से निपटने के मंत्र हमारे वेदों में विस्तार से उल्लेख है। आप सबको जानकर हर्ष होगा कि कर्नाटक राज्य के शिवमोगा जिले के मट्टूर गांव के निवासी आज भी बातचीत के लिए संस्कृत भाषा का ही प्रयोग करते हैं। आपको एक बात जानकर आश्चर्य होगा कि संस्कृत एक ऐसी भाषा है जिसमें अनंत शब्दों की निर्मिति संभव है। 2000 धातु, 200 प्रत्यय यानी सफिक्स, 22 उपसर्ग यानी प्रीफिक्स और समास से अनगिनत शब्दों की रचना संभव है। और इसलिए किसी भी सूक्ष्म से सूक्ष्म भाव या विषय को एक्यूरेटली डिस्क्राइब किया जा सकता है। और संस्कृत भाषा की एक विशेषता रही है, आज भी हम कभी अपनी बात को ताकतवर बनाने के लिए अंग्रेजी कोटेशंस का उपयोग करते हैं, कभी शेर शायरी का उपयोग करते हैं, लेकिन जो लोग संस्कृत सुभाषितों से परिचित हैं उन्हें पता है कि बहुत ही कम शब्दों में इतना सटीक बयान संस्कृत सुभाषितों से होता है। और दूसरा, वो हमारी धरती से, हमारी परंपरा से जुड़े हुए होने के कारण समझना भी बहुत आसान होता है। जैसे जीवन में गुरु का महत्व समझाने के लिए कहा गया है, एकमपि अक्षरम यस्तु गुरुः शिष्यम प्रबोधयेत्, पृथिव्यां नास्ति तद्द्रव्यम यत् दत्त्वा सः अनृणी भवेत्। अर्थात कोई गुरु अपने शिष्य को एक भी अक्षर का ज्ञान देता है तो पूरी पृथ्वी में ऐसी कोई वस्तु या धन नहीं जिससे शिष्य अपने गुरु का वह ऋण उतार सके। आने वाले शिक्षक दिवस को हम सभी इसी भाव के साथ मनाएं। ज्ञान और गुरु अतुल्य है, अमूल्य है।
अनमोल है। माँ के अतिरिक्त शिक्षक ही होते हैं जो बच्चों के विचारों को सही दिशा देने का दायित्व उठाते हैं और जिसका सर्वाधिक प्रभाव भी जीवन भर नज़र आता है। शिक्षक दिवस के मौके पर महान चिंतक और देश के पूर्व राष्ट्रपति भारत रत्न डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को हम हमेशा याद करते हैं। उनकी जन्म जयंती को ही पूरा देश शिक्षक दिवस के रूप में मनाता है। मैं देश के सभी शिक्षकों को आने वाले शिक्षक दिवस की शुभकामनाएँ देता हूँ। साथ ही मैं ज्ञान, शिक्षा और छात्रों के प्रति आपके समर्पण भाव का अभिनंदन करता हूँ। मेरे प्यारे देशवासियो, कठिन परिश्रम करने वाले हमारे किसानों के लिए monsoon नई उम्मीदें लेकर आता है। भीषण गर्मी से झुलसते पेड़पौधे, सूखे जलाशयों को राहत देता है। लेकिन कभीकभी यह अतिवृष्टि और विनाशकारी बाढ़ भी लाता है। प्रकृति की ऐसी स्थिति बनी है कि कुछ जगहों में दूसरी जगहों से ज़्यादा बारिश हुई। अभी हम सब लोगों ने देखा, Kerala में भीषण बाढ़ ने जनजीवन को बुरी तरह प्रभावित किया है। आज इन कठिन परिस्थितियों में पूरा देश Kerala के साथ खड़ा है। हमारी संवेदनाएँ उन परिवारों के साथ हैं जिन्होंने अपनों को गँवाया है। जीवन की जो क्षति हुई है उसकी भरपाई तो नहीं हो सकती, लेकिन मैं शोक संतप्त परिवारों को विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि सवासौ करोड़ भारतीय दुख की इस घड़ी में आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हैं। मेरी प्रार्थना है कि जो लोग इस प्राकृतिक आपदा में घायल हुए हैं वे जल्द से जल्द स्वस्थ हो जाएँ। मुझे पूरा विश्वास है कि राज्य के लोगों के जज़्बे और अदम्य साहस के बल पर Kerala शीघ्र ही फिर से उठ खड़ा होगा। आपदाएँ अपने पीछे जिस प्रकार की बर्बादी छोड़ जाती हैं वे दुर्भाग्यपूर्ण हैं, लेकिन आपदाओं के समय मानवता के भी दर्शन हमें देखने को मिलते हैं। कच्छ से कामरूप और कश्मीर से कन्याकुमारी तक हर कोई अपनेअपने स्तर पर कुछनकुछ कर रहा है ताकि जहाँ भी आपत्ति आई हो, चाहे Kerala हो या हिंदुस्तान के और ज़िले हों और इलाके हों, जनजीवन फिर से सामान्य हो सके। सभी एजीई ग्रुप और हर कार्यक्षेत्र से जुड़े लोग अपना योगदान दे रहे हैं। हर कोई सुनिश्चित करने में लगा है कि Kerala के लोगों की मुसीबत कम से कम की जा सके।
उनके दुख को हम बांटें। हम सभी जानते हैं कि सशस्त्र बलों के जवान Kerala में चल रहे बचाव कार्य के नायक हैं। उन्होंने बाढ़ में फंसे लोगों को बचाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। एयर फोर्स हो, नेवी हो, आर्मी हो, बीएसएफ, सीआईएसएफ, आरएएफ, हर किसी ने राहत और बचाव अभियान में बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। मैं एनडीआरएफ के जांबाजों के कठिन परिश्रम का भी विशेष उल्लेख करना चाहता हूँ। संकट के इस क्षण में उन्होंने बहुत ही उत्तम कार्य किया है। एनडीआरएफ की क्षमता, उनका कमिटमेंट और त्वरित निर्णय करके परिस्थिति को संभालने का प्रयास हर हिंदुस्तानी के लिए एक नया श्रद्धा का केंद्र के रूप बन गया है। कल ही ओणम का पर्व था। हम प्रार्थना करेंगे कि ओणम का पर्व देश को और खासकर Kerala को शक्ति दे, ताकि वो इस आपदा से जल्द से जल्द उबरे और Kerala की विकास यात्रा को अधिक गति मिले। एक बार फिर मैं सभी देशवासियों की ओर से Kerala के लोगों को और देश भर के अन्य हिस्सों में जहाँजहाँ आपदा आई है, विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि पूरा देश संकट की इस घड़ी में उनके साथ है। मेरे प्यारे देशवासियो, इस बार मैं Mann Ki Baat के लिए आए सुझावों को देख रहा था, तब देश भर के लोगों ने जिस विषय पर सबसे अधिक लिखा, वह विषय है हम सबके प्रिय श्रीमान Atal Bihari Vajpayee. गाजियाबाद से कीर्ति, सोनीपत से स्वाति वत्स, Kerala से भाई प्रवीण, पश्चिम बंगाल से डॉक्टर स्वप्न बनर्जी, बिहार के कटिहार से अखिलेश पांडे, न जाने कितने अनगिनत लोगों ने नरेंद्र मोदी मोबाइल ऐप पर और माइगोव पर लिखकर मुझे अटल जी के जीवन के विभिन्न पहलुओं के बारे में बात करने का आग्रह किया है। 16 अगस्त को जैसे ही देश और दुनिया ने अटल जी के निधन का समाचार सुना, हर कोई शोक में डूब गया। एक ऐसे राष्ट्रनेता जिन्होंने 14 वर्ष पहले प्रधानमंत्री पद छोड़ दिया था, एक प्रकार से गत 10 वर्ष से वे सक्रिय राजनीति से काफी दूर चले गए थे। खबरों में कहीं दिखाई नहीं देते थे, सार्वजनिक रूप से नजर नहीं आते थे। 10 साल का अंतराल बहुत बड़ा होता है, लेकिन 16 अगस्त के बाद देश और दुनिया ने देखा कि हिंदुस्तान के सामान्य मानवी के मन में ये 10 साल के कालखंड ने एक पल का भी अंतराल नहीं होने दिया।
अटल जी के लिए जिस प्रकार का स्नेह, जो श्रद्धा और जो शोक की भावना पूरे देश में उमड़ पड़ी, वो उनके विशाल व्यक्तित्व को दर्शाती है। पिछले कई दिनों से अटल जी के उत्तम से उत्तम पहलू देश के सामने आ ही गए हैं। लोगों ने उन्हें उत्तम सांसद, संवेदनशील लेखक, श्रेष्ठ वक्ता, लोकप्रिय प्रधानमंत्री के रूप में याद किया है और करते हैं। सुशासन यानी गुड गवर्नेंस को मुख्य धारा में लाने के लिए यह देश सदा अटल जी का आभारी रहेगा। लेकिन मैं आज अटल जी के विशाल व्यक्तित्व का एक और पहलू, उसे सिर्फ स्पर्श करना चाहता हूँ और यह अटल जी ने भारत को जो पॉलिटिकल कल्चर दिया, पॉलिटिकल कल्चर में जो बदलाव लाने का प्रयास किया, उसको व्यवस्था के ढांचे में ढालने का प्रयास किया और जिसके कारण भारत को बहुत लाभ हुआ है और आने वाले दिनों में बहुत लाभ होने वाला है, ये भी पक्का है। भारत हमेशा 91वें संशोधन अधिनियम 2003 के लिए अटल जी का कृतज्ञ रहेगा। इस बदलाव ने भारत की राजनीति में दो महत्वपूर्ण परिवर्तन किए। पहला ये कि राज्यों में मंत्रिमंडल का आकार कुल विधानसभा सीटों के 15% तक सीमित किया गया। दूसरा ये कि दल बदल विरोधी कानून के तहत तय सीमा एक तिहाई से बढ़ाकर दो तिहाई कर दी गई। इसके साथ ही दल बदल करने वालों को अयोग्य ठहराने के लिए स्पष्ट दिशा निर्देश भी निर्धारित किए गए। कई वर्षों तक भारत में भारी भरकम मंत्रिमंडल गठित करने की राजनीतिक संस्कृति रही। बड़ेबड़े जम्बो मंत्रिमंडल कार्य के बंटवारे के लिए नहीं, बल्कि राजनेताओं को खुश करने के लिए बनाए जाते थे। अटल जी ने इसे बदल दिया। उनके इस कदम से पैसों और संसाधनों की बचत हुई। इसके साथ ही कार्यक्षमता में भी बढ़ोतरी हुई। ये अटल जी जैसे दीर्घदृष्टा ही थे जिन्होंने इस स्थिति को बदला और हमारी राजनीतिक संस्कृति में स्वस्थ परंपराएँ पनपी। अटल जी एक सच्चे देशभक्त थे। उनके कार्यकाल में ही बजट पेश करने के समय में परिवर्तन हुआ। पहले अंग्रेजों की परंपरा के अनुसार शाम को 5 बजे बजट प्रस्तुत किया जाता था, क्योंकि उस समय लंदन में पार्लियामेंट शुरू होने का समय होता था। वर्ष 2001 में अटल जी ने बजट पेश करने का समय शाम 5 बजे से बदलकर सुबह 11 बजे कर दिया। एक और आज़ादी।
अटल जी के कार्यकाल में ही इंडियन फ्लैग कोड बनाया गया और 2002 में इसे आधिकारिक कर दिया गया। इस कोड में कई ऐसे नियम बनाए गए जिससे सार्वजनिक स्थलों पर तिरंगा फहराना संभव हुआ। इसी के चलते अधिक से अधिक भारतीयों को अपना राष्ट्रध्वज फहराने का अवसर मिल पाया। इस तरह से उन्होंने हमारे प्राणप्रिय तिरंगे को जन सामान्य के करीब लाया। आपने देखा किस तरह अटल जी ने देश में चाहे चुनाव प्रक्रिया हो और जनप्रतिनिधियों से संबंधित जो विकार आए थे, उनमें साहसिक कदम उठाकर बुनियादी सुधार किए। इसी तरह आजकल आप देख रहे हैं कि देश में एक साथ केंद्र और राज्यों के चुनाव कराने के विषय में चर्चा आगे बढ़ रही है। इस विषय के पक्ष और विपक्ष दोनों में लोग अपनीअपनी बात रख रहे हैं। ये अच्छी बात है और लोकतंत्र के लिए एक शुभ संकेत भी। मैं ज़रूर कहूँगा, स्वस्थ लोकतंत्र के लिए, उत्तम लोकतंत्र के लिए अच्छी परंपराएँ विकसित करना, लोकतंत्र को मजबूत बनाने के लिए लगातार प्रयास करना, चर्चाओं को खुले मन से आगे बढ़ाना, यह भी अटल जी को एक उत्तम श्रद्धांजलि होगी। उनके समृद्ध और विकसित भारत के सपने को पूरा करने का संकल्प दोहराते हुए मैं हम सब की ओर से अटल जी को श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। मेरे प्यारे देशवासियो, संसद की आजकल चर्चा जब होती है तो अक्सर रुकावट, होहल्ला और गतिरोध के विषय में ही होती है। लेकिन यदि कुछ अच्छा होता है तो उसकी चर्चा इतनी नहीं होती। अभी कुछ दिन पहले ही संसद का monsoon सत्र समाप्त हुआ है। आपको यह जानकर प्रसन्नता होगी कि लोकसभा की प्रोडक्टिविटी 118% और राज्यसभा की 74% रही। दल हित से ऊपर उठकर सभी सांसदों ने monsoon सत्र को अधिक से अधिक उपयोगी बनाने का प्रयास किया और इसी का परिणाम है कि लोकसभा ने 21 विधेयक और राज्यसभा ने 14 विधेयकों को पारित किया। संसद का ये monsoon सत्र सामाजिक न्याय और युवाओं के कल्याण के सत्र के रूप में हमेशा याद किया जाएगा। इस सत्र में युवाओं और पिछड़े समुदायों को लाभ पहुँचाने वाले कई महत्वपूर्ण विधेयकों को पारित किया गया। आप सबको पता है कि दशकों से एससी एसटी कमीशन की तरह ही ओबीसी कमीशन बनाने की मांग चली आ रही थी। पिछड़े वर्ग के अधिकारों को सुनिश्चित करने के लिए देश ने इस बार ओबीसी आयोग बनाने का संकल्प पूरा किया और उसको एक संवैधानिक अधिकार भी दिया। यह कदम सामाजिक न्याय के उद्देश्य को आगे ले जाने वाला सिद्ध होगा।
अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के अधिकारों को सुरक्षित करने के लिए संशोधन विधेयक को भी पास करने का काम इस सत्र में हुआ। यह कानून एससी और एसटी समुदाय के हितों को और अधिक सुरक्षित करेगा। साथ ही यह अपराधियों को अत्याचार करने से रोकेगा और दलित समुदायों में विश्वास भरेगा। देश की नारी शक्ति के खिलाफ कोई भी सभ्य समाज किसी भी प्रकार के अन्याय को बर्दाश्त नहीं कर सकता। बलात्कार के दोषियों को देश सहन करने के लिए तैयार नहीं है। इसलिए संसद ने आपराधिक कानून संशोधन विधेयक को पास कर कठोरतम सजा का प्रावधान किया है। दुष्कर्म के दोषियों को कम से कम 10 वर्ष की सजा होगी। वहीं 12 वर्ष से कम उम्र की बच्चियों से रेप करने के लिए फांसी की सजा होगी। कुछ दिन पहले आपने अखबारों में पढ़ा होगा, मध्य प्रदेश के मंदसौर में एक अदालत ने सिर्फ दो महीने की सुनवाई के बाद नाबालिग से रेप के दो दोषियों को फांसी की सजा सुनाई है। इसके पहले मध्य प्रदेश के कटनी में एक अदालत ने सिर्फ पांच दिन की सुनवाई के बाद दोषियों को फांसी की सजा दी। राजस्थान ने भी, वहाँ की अदालतों ने भी ऐसे ही त्वरित निर्णय किए हैं। यह कानून महिलाओं और बालिकाओं के खिलाफ अपराध के मामलों को रोकने में प्रभावी भूमिका निभाएगा। सामाजिक बदलाव के बिना आर्थिक प्रगति अधूरी है। लोकसभा में ट्रिपल तलाक बिल को पारित कर दिया गया। हालांकि राज्यसभा के इस सत्र में संभव नहीं हो पाया है। मैं मुस्लिम महिलाओं को विश्वास दिलाता हूँ, पूरा देश उन्हें न्याय दिलाने के लिए पूरी ताकत के साथ खड़ा है। जब हम देश हित में आगे बढ़ते हैं तो गरीबों, पिछड़ों, शोषितों और वंचितों के जीवन में बदलाव लाया जा सकता है। monsoon सत्र में इस बार सबने मिलकर एक आदर्श प्रस्तुत कर दिखाया है। मैं देश के सभी सांसदों को सार्वजनिक रूप से आज हृदयपूर्वक आभार व्यक्त करता हूँ। मेरे प्यारे देशवासियो, इन दिनों करोड़ों देशवासियों का ध्यान जकार्ता में हो रहे एशियन गेम्स पर लगा हुआ है। हर दिन सुबह लोग सबसे पहले अखबारों में, टेलीविजन में, समाचारों पर, सोशल मीडिया पर नज़र डालते हैं और देखते हैं कि किस भारतीय खिलाड़ी ने मेडल जीता है। एशियन गेम्स अभी भी चल रहे हैं। मैं देश के लिए मेडल जीतने वाले सभी खिलाड़ियों को बधाई देना चाहता हूँ। उन खिलाड़ियों को भी मेरी बहुत-बहुत शुभकामनाएँ हैं जिनकी स्पर्धाएँ अभी बाकी हैं। भारत के खिलाड़ी विशेषकर शूटिंग और रेसलिंग में तो उत्कृष्ट प्रदर्शन कर ही रहे हैं, लेकिन हमारे खिलाड़ी उन खेलों में भी पदक ला रहे हैं जिनमें पहले हमारा प्रदर्शन इतना अच्छा नहीं रहा है। जैसे वुशु और रोइंग जैसे खेल। ये सिर्फ पदक नहीं है, प्रमाण है भारतीय खेल और खिलाड़ियों के आसमान छूते हौसलों और सपनों का। देश के लिए मेडल जीतने वालों में बड़ी संख्या में हमारी बेटियाँ शामिल हैं और ये बहुत ही सकारात्मक संकेत है। यहाँ तक कि मेडल जीतने वाले युवा खिलाड़ियों में 15-16 साल के हमारे युवा भी हैं। यह भी एक बहुत ही अच्छा संकेत है कि जिन खिलाड़ियों ने मेडल जीते हैं उनमें से अधिकतर छोटे कस्बों और गाँवों के रहने वाले हैं और इन लोगों ने कठिन परिश्रम से इस सफलता को अर्जित किया है। 29 अगस्त को हम राष्ट्रीय खेल दिवस मनाएँगे। इस अवसर पर मैं सभी खेल प्रेमियों को शुभकामनाएँ देता हूँ। साथ ही हॉकी के जादूगर, महान खिलाड़ी श्री ध्यानचंद जी को अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। मैं देश के सभी नागरिकों से निवेदन करता हूँ कि वे ज़रूर खेलें और अपनी फिटनेस का ध्यान रखें, क्योंकि स्वस्थ भारत ही संपन्न और समृद्ध भारत का निर्माण करेगा। जब इंडिया फिट होगा तभी भारत के उज्ज्वल भविष्य का निर्माण होगा। एक बार फिर मैं एशियन गेम्स में पदक विजेताओं को बधाई देता हूँ, साथ ही बाकी खिलाड़ियों के अच्छे प्रदर्शन की कामना करता हूँ। सभी को राष्ट्रीय खेल दिवस की भी बहुतबहुत शुभकामनाएँ।
प्रधानमंत्री जी नमस्कार, मैं कानपुर से भावना त्रिपाठी, एक इंजीनियरिंग की छात्रा बात कर रही हूँ। प्रधानमंत्री जी, पिछले Mann Ki Baat में आपने कॉलेज जाने वाले छात्र छात्राओं से बात की थी और उससे पहले भी आपने डॉक्टरों से, चार्टर्ड अकाउंटेंट से, उनसे बातें करी। मेरी आपसे एक प्रार्थना है कि आने वाले 15 सितंबर को, जो कि एक इंजीनियर्स डे के तौर पे मनाया जाता है, उस उपलक्ष्य में अगर आप हम जैसे इंजीनियरिंग के छात्र छात्राओं से कुछ बातें करें जिससे हम सबका मनोबल बढ़ेगा और हमें बहुत खुशी होगी और आगे आने वाले दिनों में हम अपने देश के लिए कुछ करने का हमें प्रोत्साहन भी मिलेगा। धन्यवाद।
नमस्ते भावना जी, मैं आपकी भावना का आदर करता हूँ। हम सभी ने ईंट पत्थरों से घरों और इमारतों को बनते देखा है, लेकिन क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि लगभग 1200 साल पहले एक विशाल पहाड़ को, जो कि सिर्फ सिंगल स्टोन वाला पहाड़ था, उसे एक उत्कृष्ट, विशाल और अद्भुत मंदिर का स्वरूप दे दिया गया। शायद कल्पना करना मुश्किल हो, लेकिन ऐसा हुआ था। और वो मंदिर है महाराष्ट्र के एलोरा में स्थित कैलाशनाथ मंदिर। अगर कोई आपको बताए कि लगभग हजार वर्ष पूर्व ग्रेनाइट का 60 मीटर से भी लंबा एक स्तंभ बनाया गया और उसके शिखर पर ग्रेनाइट का करीब 80 टन वजनी एक शिलाखंड रखा गया, तो क्या आप विश्वास करेंगे? लेकिन तमिलनाडु के तंजावुर का बृहदेश्वर मंदिर वो स्थान है जहाँ स्थापत्य कला और इंजीनियरिंग के इस अविश्वसनीय मेल को देखा जा सकता है। गुजरात के पाटन में 11वीं शताब्दी की रानी की वाव देखकर हर कोई आश्चर्यचकित रह जाता है। भारत की भूमि इंजीनियरिंग की प्रयोगशाला रही है। भारत में कई ऐसे इंजीनियर हुए जिन्होंने अकल्पनीय को कल्पनीय बनाया और इंजीनियरिंग की दुनिया में चमत्कार कहे जाने वाले उदाहरण प्रस्तुत किए। महान इंजीनियर्स की हमारी विरासत में एक ऐसा रत्न भी हमें मिला जिसके कार्य आज भी लोगों को अचंभित कर रहे हैं, और वे थे भारत रत्न डॉक्टर एम विश्वेश्वरैया। कावेरी नदी पर उनके बनाए कृष्णराज सागर बाँध से आज भी लाखों की संख्या में किसान और जनसामान्य लाभान्वित हो रहे हैं। देश के उस हिस्से में तो वो पूजनीय है ही, बाकी पूरा देश भी उन्हें बहुत ही सम्मान और आत्मीयता के साथ याद करता है। उन्हीं की याद में 15 सितंबर को इंजीनियर्स डे के रूप में मनाया जाता है। उनके पदचिन्हों पर चलते हुए हमारे देश के इंजीनियर पूरे विश्व में अपनी अलग पहचान बना चुके हैं। इंजीनियरिंग की दुनिया के चमत्कारों की बात जब मैं करता हूँ तब मुझे आज 2001 में गुजरात में कच्छ में जो भयंकर भूकंप आया था, तब की एक घटना याद आती है। उस समय मैं एक वॉलंटियर के रूप में वहाँ काम करता था, तो मुझे एक गाँव में जाने का मौका मिला और वहाँ मुझे 100 साल से भी अधिक आयु की एक माँ से मिलने का मौका मिला और वो मेरी तरफ देख करके हमारा उपहास कर रही थी और वो कह रही थी कि देखो ये मेरा मकान, कच्छ में उसको भूंगा कहते हैं। बोले इस मेरे मकान ने तीन तीन भूकंप देखे हैं, मैंने स्वयं ने तीन भूकंप देखे हैं, इसी घर में देखे हैं, लेकिन कहीं पर आपको कोई भी नुकसान नजर नहीं आया। यह घर हमारे पूर्वजों ने यहाँ की प्रकृति के अनुसार, यहाँ के वातावरण के अनुसार बनाए थे। और ये बात वो इतने गर्व से कह रही थी, तो मुझे यही विचार आया कि सदियों पहले भी हमारे उस कालखंड के इंजीनियरों ने स्थानीय परिस्थितियों के अनुसार कैसी रचनाएं की थी कि जिसके कारण जनसामान्य सुरक्षित रहता था। अब जब हम इंजीनियर डे मनाते हैं तो हमें भविष्य के लिए भी सोचना चाहिए, स्थानस्थान पर वर्कशॉप्स करने चाहिए। बदले हुए युग में हमने किनकिन नई चीज़ों को सीखना होगा, सिखाना होगा, जोड़ना होगा। आजकल डिसास्टर मैनेजमेंट एक बहुत बड़ा काम हो गया है। प्राकृतिक आपदाओं से विश्व जूझ रहा है। ऐसे में स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग के नया रूप क्या हो, उसके कोर्सेज क्या हो, स्टूडेंट्स को क्या सिखाया जाए, कंस्ट्रक्शन निर्माण इको फ्रेंडली कैसे हो, लोकल मटेरियल्स का वैल्यू एडिशन करके कंस्ट्रक्शन को कैसे आगे बढ़ाया जाए, ज़ीरो वेस्ट ये हमारी प्राथमिकता कैसे बने, ऐसी अनेक बातें जब इंजीनियर डे मनाते हैं तो ज़रूर हमने सोचनी चाहिए। मेरे प्यारे देशवासियों, उत्सवों का माहौल है और इसके साथ ही दिवाली की तैयारियां भी शुरू हो जाती हैं। Mann Ki Baat में मिलते रहेंगे, मन की बातें करते रहेंगे और अपने मन से देश को आगे बढ़ाने में भी हम जुटते रहेंगे। इसी एक भावना के साथ आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद। फिर मिलेंगे।